जैसे कि आप सभी को पता है कि NIOS ने अपनी जो है सेकेंड ईयर का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर दिए हैं और अंतिम भी होने वाले हैं और आई होप आप सभी ने अपना अपना रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट भी कर चुके होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि रजिस्ट्रेशन के लिए जो है लास्ट डेट कब तक है और इसमें क्या क्या चीज़ और चीज़ के बारे में यहाँ पर अंतिम यह इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को अभी भी पता है, पता भी है, पता नहीं भी है, सोच रहे हैं कि आज करें, कल करें, परसों करें, क्या करें क्या ना करें। तो इस वीडियो को अंतिम तक जरूर देखिए, आपको हर डाउट को यहाँ पर जो है आपको क्लियर करके हम आपको देने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। तो चलिए आपको ले चलते हैं रजिस्ट्रेशन की ओर। तो आप सभी को पता है कि टीचर्स सेकेंड ईयर का रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पर या तो टीचर्स सेक्शन में जाकर आपको रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पर इस बटन को क्लिक करने होते हैं। तो यहाँ पर यदि, यदि आप देखे जाए तो यहाँ पर क्लिक करने करते हैं तो क्लिक करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर डालते हैं, अपना जो भी चौदह डिजिट का जो इनरोलमेंट नंबर होते हैं उस इनरोलमेंट नंबर को डालने के बाद जो है आप अपना प्रोसेस को आगे बढ़ा सकते हैं और मेक पेमेंट करके अपना ATM card, debit card, credit card, net banking किसी भी वॉलेट के साथ आप जो पेमेंट अपना कर सकते हैं और आप सेकेंड ईयर का जो है अपना फ़ी जमा कर सकते हैं। लेकिन इस फ़ी को जमा करने से पहले एक बार ज़रूर इस वीडियो को देख लें, क्योंकि आप सभी को पता है कि मात्र अभी जो है, जैसे कि आप सभी को पता है कि अब ज़्यादा दिन नहीं बाकी है, तो यहाँ पर सात जुलाई तक आपका लास्ट डेट बताए जा रहे हैं, क्योंकि सात जून को ही स्टार्ट हुए थे और सात जुलाई को लास्ट डेट बता रहे हैं। तो आप सभी हमें कमेंट लिख कर जरूर बताइए कि कितने लोगों ने अपना अपना सेकेंड ईयर का रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट सक्सेसफुल कर लिए, तो नीचे कमेंट बॉक्स पर जरूर बताइएगा। इसके साथ साथ यह भी देखें कि आपका जो है यहाँ पर ध्यान दें कि आपका जो है छः हज़ार रुपया पर टीचर्स के हिसाब से सेकेंड ईयर का रजिस्ट्रेशन चार्ज है। अब यहाँ पर बड़ी क्वेश्चन है कि पहले जो है जैसे कि फर्स्ट ईयर में जब आप एडमिशन किए थे उस वक्त मात्र जो है फोर्टी फाइव हंड्रेड ही रुपीज़ लगे थे, लेकिन इस बार छः हज़ार रुपया क्यों लग रहे? उस वक्त भी आपका छः हज़ार ही था थे, लेकिन जो है वहाँ पर पंद्रह सौ रुपया का डिस्काउंट दिए थे आपको डी टी एच बाई करने के लिए, ताकि अपना जो सक्सेसफुली आप डी टी एच बाई कर ले और अपना स्टडी करें, ऑनलाइन स्टडी करें, क्योंकि आप सभी को पता है कि स्वयं प्रभा जो बत्तीस नंबर का चैनल है वहाँ पर इसके सारे के सारे इन्फॉर्मेशन आते हैं, वहाँ से अपना स्टडी को कर सकते हैं। इसके साथ साथ यह भी यहाँ पर लिखे थे कि डीएलएड जो है सभी शिक्षकों को दूसरा साल का पंजीकरण करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पर इसके साथ साथ यहाँ पर यह भी लिखे थे कि आपको जो है सात जून से लेकर सात जुलाई तक करना जरूरी होते हैं। और यहाँ पर यह भी लिखे हैं कि जो है पहले सेमेस्टर परीक्षा में असफल या एब्सेंट शिक्षक परिणाम परिणाम की घोषणा के बाद परीक्षा के उचित पंजीकरण के बाद फर्स्ट ईयर के आगामी परीक्षा में शामिल होंगे। ऐसे शिक्षकों को भी सात जुलाई दो हज़ार अठारह तक दूसरे वर्ष के पंजीकरण कराना आवश्यक है। यानी कि आप, आप असफल हो या एब्सेंट हो, किसी भी प्रकार का कुछ भी हो, अगर आप परीक्षा ना भी दिए फिर भी आप परीक्षा का एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भरे 501, 502, 503 का, फिर भी जो है आपको सेकेंड ईयर का रजिस्ट्रेशन करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं और इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आप सभी को पता है कि हर सेमेस्टर में यानी हर छः छः महीना में इसका एग्जामिनेशन होंगे, तो जितने भी बैक पेपर लगते हैं उनका एग्जामिनेशन आप साथ में दे सकते हैं। तो यह जो है एक बहुत ही बड़ी खबर थी। आप सभी को इस वीडियो को बनाने का सबसे मेन मकसद यही था कि एक बार आप सभी को रिजल्ट को यानी कि इन्फॉर्मेशन को रिपीट कर देने कि आप सभी के पास सात जुलाई तक समय है। आप सात जुलाई को यानी कि अंतिम समय का वेट ना करें, इंतजार ना करें, उससे पहले पहले जो है अपना फॉर्म को भर लें। सात तारीख को हो सकता है सर्वर ना चले, सर्वर डाउन हो जाए, तब आप जो है हो सकता है आपका फ़ी नहीं अच्छा से जमा हो, इसलिए उनसे पहले पहले जो तारीख को जरूर कर ले। हमें कमेंट लिख कर ज़रूर बताएं कि कितने लोगों ने अभी तक रजिस्ट्रेशन करवा लिया सेकेंड ईयर का, कितने लोगों ने नहीं करवाए। वीडियो पसंद लगे तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पर नहीं होंगे तो सब्सक्राइब बटन को जरूर दबा दें। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. फिर मिलते हैं कोई एक नई वीडियो के साथ।